हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज बनाते हैं कुछ झटपट सा dinner recipe. अगर कुछ रोटी चावल बनाने का मन ना हो और गर्मा गर्म खाना हो तो ये झटपट से आप बना सकते हैं। इसके लिए मैंने एक कप rahar daal लिया है, उसे अच्छे से धो लिया है और कुकर में डाल दें। मैं चार से पाँच कप मैंने पानी डाला है, उसमें नमक और हल्दी डाल, डालकर उबाल आने के लिए छोड़ दें। तब तक इधर हम आटा लगा लेंगे। एक कप आटा लिया है, उसमें नमक डालेंगे और पानी डालकर सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। ना ज़्यादा कड़ा हो और ना ज़्यादा मुलायम हो। इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट देंगे। और एक बड़ी सी लोई लेकर इसे बड़ी सी चपाती बना लेंगे और कटोरी की सहायता से छोटे छोटे कट कर लेंगे और इसे शेप दे देंगे। आप चाहे तो छोटी छोटी लोई का भी बना सकते हैं और इस तरह से उंगली से शेप दे दें और दाल में डाल दें और कुकर को बंद कर दें एक सीटी आने तक। एक सीटी आने के बाद इसे बंद कर देंगे। इधर एक पैन लिया है मैंने, उसमें तेल डाला है, जीरा, लाल मिर्ची का छौंकन दे दें, कटा हुआ अदरक और प्याज डाल लें। अगर प्याज आप नहीं खाते हो तो इसे स्किप कर दें। डालकर थोड़ा भून लेंगे। कलर आने के बाद इसमें एक कटा हुआ टमाटर डाल दें, उसे भी थोड़ा सा भून लेंगे, सॉफ्ट हो जाए इसके लिए मैंने ढक दिया। दो मिनट के बाद इसे खोलकर दाल ढोकला हमारा पक गया था, उस, उसे उसमें पलट देंगे और थोड़ा सा चला लेंगे। ये देखिए हमारा दाल ढोकला कितना टेस्टी लग रहा है ना। ऊपर से Kashmiri Lal mirch और गरम मसाला डालकर थोड़ा सा चला लेंगे। धनिया पत्ता और कटा हुआ हरा मिर्च मैंने डाला है ऊपर से। पाँच मिनट के लिए ढक दे, तैयार है हमारा दाल ढोकला। सर्व करेंगे इसे हम। गर्मा गर्म इसे खाएं, बहुत टेस्टी लगता है। जब भी कुछ रोटी या चावल बनाने का मन ना हो तो इसे बनाकर खाइए, बहुत टेस्टी लगता है गर्मा गर्म। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं, बाय।